रंग समस्कति के आच्छी कारकर में आपका हार दिख सौगाते मित्रों। आज 19 अगस्त है और आज हम आपके सामें लगभग 15 कलाकारों जो प्रिस्तिया लेकि उपस देच हुए हैं। ये प्रिस्तिया हैं लगुनाट, वाइलिन, ढोलक और तबला वादन, बधाई, गोड नर्त, भडम नर्त, भगोरिया नर्त, लोगीद, गुदुम बाजा की प्रिस्तिया, टिमकी वादन, सहलानत और शास्ति नर्त। आज जिन शहरों से, जिन जगों से कलाकारों की प्रिस्तिया हम को प्राप्त हुई हैं, और हम प्रसाइद करने जा रहे हैं, वे हैं भुपाल, छतरपूर, दतिया, सागर, छिंदवाडा, अलिराजपूर, दमो, डिंडोरी, अनुपूर औरुज्जें। मित्रों इस कारकम में मतवदेश के कोने कोने से, बड़े शहरों से, छोटे शहरों से, जिलों से, तहसीर से, गाहों से, दूर दूर से कलाकारों ने हमको अपने कारकम भेज कर सहयोग किया है, और इस तरह से हम उन सब कलाकारों से जुड़ सके हैं, जो पहले इस तरह की पर जरिए कारकमों के जरिए, अपने हुनार और विधाओं के जरिए, हम सब तक अपनी बात पहुंचाता है, ऐसे कलाकारों को सीधे सीधे जानना, उनकी प्रस्तुतियों से रूबरू होना, कैसे हो सामुजता का एक हिस्सा होकर, हम उनको नहीं पहचान पाते हैं, लेकिन जब एकल प्रस्तुति के साथ हमारे समख शाते हैं, तो हम उनको पहचानते हैं, जानते हैं, और यह महसूस करते हैं कि किस तरह उनका एकल वाधन, सामुजत वाधन का एक बातुकून हिस्सा होता है, और हमको आदंदित करता है, आशा है आपको ये बहुत चबतकारिक सी पहल, बहुत लोगप्री सी पहल और बहुत नई सी पहल आपको पसद आईए, आपका हार्दी स्वागत है, सुझाओं के लिए, विचारों के लिए, हमें जरूर अवगत कराईएगा, हार्दी धन्यवाद। आपकारररी स्वाद लिए, हार्दी धन्यवाद। कर दो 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 कर कर दो nieuएड़ा ग। अजखने वया है कर दो कर दो कर दो नमस्कार, मैं अमित मलिक, मैलिद मलत मैं आशा करता हूँ कि आप सभी घुरों में स्वरक्षित एवन सोस्त होंगे और लॉक्डाउन का इसी तरह पालंग कर रहे होंगे मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी से यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जिस तरह honestly हम इस लॉक्डाउन का पालंग करते आ रहे हैं इसले कई दिनों से हम आगे भी करते रहें और अपने घरों में रहें और सुरक्षित रहें और आगे जिस तरह कि जिस अपने देखा हमने अदालत काजिये मुल्क का फैसला आपने सुना हमारे चंद कारिंदों की वजह से एक बिर्मन के साथ जो जुर्म हुआ आपने देखा हमने उप उस जुर्म का इकबाल करके इंसाफ पसंदी और हग का रास्ता इक्तियार किया है मजबी तफ्रीक की वज़े से तुकडों में बिख्री हुई हमारी संतना कि तौरीख में आज का ये लम्हा हमेशा जिन्दा रहीगा इस पाथ लमे को गभाह रख कर हम तौरीख के पन्नों में चंद अलफाज दर्ज करना चाहते हैं हमारी हमेशा से ख्वाइश रही है कि हमारी सल्तनत में सबके साथ एक जैसा सलूप हो खुशिया हो शादमानी हो हमारी सल्तनत में हर इंसान को हख और इंसाफ हासिल हो हमारी रियाया कि अमनों मान ही नहीं बलकि हम जिद्गी के ख्वाइश मन हैं जिन्दा दिली और खुशाली से भरपूर जिन्दगी। इसी लिए हम अपनी संतनत की भलाय के लिए एक नया कदम अक्तियार करना चाहते हैं। हमारी तज्वीज है कि इसी बरस हम अपना दारुल खिलाफा दिली से दौलत अबाद ले जाएं। हाँ, आप लोगों को यह सुनकर हैरानी हो रही होगी। लेकिन हम आप सब को बता देना चाहते हैं। किसी मकरूर सुल्तान का बेमानी खब्त नहीं, बल्किस के ठोस वजा है। आप जानते हैं कि हमारी सल्तनत दिली के उत्री सरहत के मरकज में आबाद है। जहां हर वक्त मुगलों के हमलों का खत्रा दरपेश रहता है। इसी लिए हम अपनी मजबूत गिरफ्त कायम करना चाहते हैं क्योंकि हमारी सल्तनत दूर दख्षिन तक फैली हुई है। और एक दौलत अबाद ही हमारे सल्तनत के बारा सुमों के मरकज में आबाद है। जहां से हम अपनी लंबी चोड़ी सल्तनत पर मजबूत गिरफ्त कायम रख सकते हैं। इसने भी अहम बात कि दौलत अबाद हिंदूओं की आबादी है। हम अपने दारुन खिलाफे को वहां ले जाकर हिंदूओं और मुसल्मानों में एक मजबूत रिष्ठा कायम करना चाहते हैं। इसी लिए इस नेक काम की खाते हम आप सब को दौलत अबाद आने की दावत दे रहे हैं। दावत दे रहे हैं। हुकम नहीं। जिसे भी हमारी स्दाकत पर जरा भी यकीन हो केवल वहीं आं। केवर हम उनकी बनत से एक ऐसी मिसाली हुकूमत कायाम करेंगे जिसे देखकर ये दुनिया दंग रह जाए हमारे खौबों की ताबीर बनने वालों खुदा हाफिस मैं अपन्धा गुरू नियुमेज आटेंग गर्फ्र सोसाइटी की सदस्या सागर मद्य बदेश से पिछले दो बर्शों से मैं गुंदिलखन का लोग प्रेनित बधाई कर रही हूँ और आज आपके सामने उसी को प्रिस्तुक करना चाहते हूँ है क्या एक दो बाइब कर रही हूँ है कर दो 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 कर प्रहुचर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल